Hello everyone, welcome to Complex Engineering. तो अभी हम लोग फाइंड आउट करेंगे electric potential energy electric dipole की। जब हम लोग Electric dipole को Electric field में रखेंगे तो जो Electric dipole होगा उसमें स्टोर होगी Electric potential energy, और अलग-अलग पोजीशन के लिए वो जो Electric potential energy होगी उसका जो मैग्नीट्यूड होगा वो अलग-अलग होगा। तो हमें फाइंड आउट करना है electric potential energy of an electric dipole when the electric dipole is placed in an external electric field. तो सबसे पहला Electric dipole क्या होता है उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। जो Electric dipole होता है वो कॉम्बिनेशन होता है दो चार्जेस का, और दोनों चार्जेस का जो मैग्नीट्यूड होता है वो सेम होता है और जो नेचर होता है वो अपोजिट होता है। और दोनों जो चार्जेस होते हैं एक डिस्टेंस से सेपरेटेड होते हैं, और वो जो डिस्टेंस होता है उसको हम लोग बोलते हैं electric dipole length. For example, simple सा एग्जांपल हम लोग यहाँ पे एज्यूम कर लेते हैं Electric dipole का। यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो Electric dipole होता है, जैसे कि मैंने बोला कॉम्बिनेशन होता है दो चार्जेस का। यहाँ पर अगर हम लोग देखें यह है पॉजिटिव चार्ज और ये है नेगेटिव चार्ज। तो जो Electric dipole होता है वो कॉम्बिनेशन होता है दो चार्जेस का, और दोनों चार्जेस का जो मैग्नीट्यूड होता है वो सेम होता है और जो नेचर होता है वो अपोजिट होता है। यहाँ पर हमने कंसिडर किया ये है पॉजिटिव चार्ज और ये है नेगेटिव चार्ज, दोनों का जो नेचर है वो अलग है, दोनों का जो मैग्नीट्यूड होगा वो सेम होगा। अगर ये वाला टू कूलम का चार्ज है तो ये वाला भी जो चार्ज होगा वो होगा टू कूलम का, मगर ये नेगेटिव टू कूलम का चार्ज होगा। तो दो चार्जेस का कॉम्बिनेशन होता है और ये दोनों जो चार्जेस होते हैं एक डिस्टेंस से सेपरेटेड होते हैं, और वो जो डिस्टेंस होता है उसको हम लोग बोलते हैं Electric dipole लेंथ। तो जो डिस्टेंस है उसको हमने यहाँ पर शो किया जो कि है टू ए। यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये Electric dipole के केस में अगर हम लोग देखें, यहाँ पर हमने कंसिडर किया सेम Electric dipole, ये है पॉजिटिव चार्ज और ये है नेगेटिव चार्ज। यहाँ पर ये जो पॉजिटिव चार्ज और जो dipole सेंटर के बीच का जो डिस्टेंस है ये है पॉजिटिव चार्ज और ये है नेगेटिव चार्ज, और ये है सेंटर पॉइंट, यहाँ पर होगा सेंटर पॉइंट, और ये जो सेंटर पॉइंट होता है इसको हम लोग बोलते हैं dipole सेंटर। ये पॉजिटिव चार्ज और जो dipole सेंटर होता है दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो है ए। सिमिलरली जो नेगेटिव चार्ज और जो dipole सेंटर के बीच का डिस्टेंस वो भी है ए। तो जो पॉजिटिव चार्ज और जो नेगेटिव चार्ज के बीच का जो टोटल डिस्टेंस होगा वो होगा टू ए, और ये जो टू ए डिस्टेंस होता है इसको हम लोग बोलते हैं dipole लेंथ। तो ये जब Electric dipole को हम लोग एक्सटर्नल Electric field में रखेंगे तो ये Electric dipole में स्टोर होती है Electric potential energy, जिसके बारे में हमें डिस्कस करना है। उससे पहले हमें ये एक और एक चीज़ पता होना चाहिए, जब हम लोग Electric dipole को एक्सटर्नल Electric field में रखते हैं तो जो Electric dipole होता है उस पर लगता है टॉर्क। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हमने कंसिडर किया ये है Electric dipole, ये है पॉजिटिव चार्ज और जो नीचे वाला जो चार्ज है वो है नेगेटिव चार्ज। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो Electric dipole है इसको हमने एक्सटर्नल Electric field में रखा तो जो पॉजिटिव चार्ज होगा इस पर एक फोर्स लगेगा और वो जो फोर्स का जो डायरेक्शन होगा वो होगा राइट हैंड साइड की तरफ। सिमिलरली जो नेगेटिव चार्ज होगा इस पर भी फोर्स लगेगा और वो जो फोर्स का जो डायरेक्शन होगा वो होगा लेफ्ट हैंड साइड की तरफ। तो यहाँ पर दोनों जो फोर्सेज जो एक्ट कर रहे हैं दोनों का डायरेक्शन अलग अलग है और दोनों जो फोर्सेज है वो अलग अलग लाइन पर एक्ट कर रहे हैं। तो बेसिकली होगा क्या, ये जो Electric dipole होगा वो अपनी एक्सिस से कर जाएगा रोटेट, और ये रोटेशन के साथ जो एसोसिएटेड जो टॉर्क होगा वो बराबर में होगा, वो रोटेशन के साथ जो एसोसिएटेड जो टॉर्क होगा वो बराबर में होगा electric dipole moment as a vector cross electric field as a vector. अगर हम लोग टॉर्क का वेक्टर फॉर्म कंसीडर करें तो सिमिलरली अगर हम लोग टॉर्क का अगर मैग्नीट्यूड कंसीडर करें तो जो टॉर्क का जो मैग्नीट्यूड होगा वो डिपेंड करेंगे Electric dipole मोमेंट और Electric field और दोनों के बीच का जो एंगल होगा वो होगा साइन ऑफ थीटा। यहाँ पर अगर आपको Electric dipole मोमेंट अगर समझता नहीं है, अगर आपको Electric dipole के बारे में उतना आइडिया नहीं है, तो यहाँ पर आपको सिर्फ इतना कंसिडर करना होगा कि जब हम लोग Electric field में Electric dipole को रखेंगे तो उस केस में जो Electric dipole पर जो टॉर्क लगेगा वो डिपेंड करेगा ये जो Electric field और ये जो Electric dipole है दोनों के बीच का जो एंगल है वो कितना है, उसके ऊपर डिपेंड करेगा टॉर्क जो कि वो Electric dipole के ऊपर लगेगा। अगर आपको Electric dipole के बारे में पता है, Electric dipole मोमेंट के बारे में पता है, torque on Electric dipole moment के बारे में पता है, तो बहुत अच्छी बात है। तो आपको ये जो कॉन्सेप्ट होगा बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये जो Electric field है, ये Electric field जो Electric dipole के ऊपर जो टॉर्क लगाएँगे वो टॉर्क का जो डायरेक्शन होगा वो होगा क्लॉकवाइज डायरेक्शन। ये Electric field की वजह से क्रिएट होगा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, राइट। वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की वजह से क्या होगा, ये जो Electric dipole होगा ये अपनी एक्सिस से करेगा रोटेट, और वो जो रोटेशन के साथ जो एसोसिएटेड जो टॉर्क होगा उसके बारे में हमने अब भी डिस्कस किया। तो ये Electric field की वजह से ये जो Electric dipole जो रोटेट करेगा उसका जो डायरेक्शन होगा वो होगा क्लॉकवाइज डायरेक्शन। या फिर मैं बोलूँ ये जो Electric field होगी वो टेंडेंसी रखती है ये Electric dipole को रोटेट करने की, और जो रोटेशन का जो डायरेक्शन होगा वो होगा क्लॉकवाइज डायरेक्शन। हम लोग मान लेते हैं एक सिंपल सा एग्जाम्पल, हमें फाइंड आउट करना है electric potential energy of Electric dipole जब हम लोग Electric dipole को Electric field में रखेंगे तब। यहाँ पर हम लोग एक, अ, एग्जाम्पल कंसिडर कर लेते हैं, हम लोग कैसा फाइंड आउट कर पाएँगे Electric potential energy उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। पहले हम लोग बेसिक बेसिक चीज़ों के बारे में जान लेते हैं। यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये वाले पोजीशन, अगर हम लोग देखें ये वाली पोजीशन, ये वाली पोजीशन में जो Electric dipole है, ये वाली पोजीशन में जो Electric dipole है वो Electric field of lines के साथ जो एंगल बना रहा है वो है थीटा एंगल। और यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये जो Electric field होगी ये Electric dipole को रोटेट करेंगी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। अगर हम लोग ये Electric dipole को ये यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये वाली पोजीशन जिसमें जो Electric dipole है वो Electric field of lines के साथ थीटा एंगल बना रहा है। अगर हम लोग Electric dipole को अगर ये वाले पोजीशन से अगर ये वाले पोजीशन तक के लेके आते हैं जहाँ पर ये Electric dipole Electric field of lines के साथ 90 डिग्री का एंगल बना रहा है, परपेंडिकुलर है, तो उस केस में हम लोग ये जो Electric dipole को जो रोटेट करेंगे वो Electric field of lines के अगेंस्ट में, मतलब जिस डायरेक्शन में ये जो Electric field of lines है, आई मीन जिस डायरेक्शन में जो Electric field है ये Electric dipole को टॉर्क लगा रही है उसके अपोजिट डायरेक्शन में हम लोग ये जो Electric dipole होगा उसको हम लोग रोटेट करेंगे। तो बेसिकली होगा क्या, जब हम लोग रोटेट करेंगे तो हम लोग ऑब्वियसली करेंगे वर्क डन। तो जो वर्क डन होगा ये Electric dipole में स्टोर हो जाएगा एनर्जी के फॉर्म में, और वो जो एनर्जी होगी वो होगी Electric potential energy. और वो जो वर्क डन होगा वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के अगेंस्ट में होगा, ये आपको पता होना चाहिए। जो वर्क डन हम लोग जो करेंगे वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के अगेंस्ट में करेंगे। उसका रीज़न ये है, मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ, ये जो Electric dipole होगा, ये जो Electric dipole होगा, ये जो Electric field होगी Electric dipole को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करने की टेंडेंसी रखेंगी। मगर ये जो Electric dipole है इसको हम लोग एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर रहे हैं। इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जिस डायरेक्शन में लग रहा है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, उसके अगेंस्ट में हम लोग ये जो dipole है इस पर फोर्स लगा रहे हैं। तो हम लोग जो वर्क डन करेंगे वो स्टोर हो जाएगा ये Electric dipole में एनर्जी के फॉर्म में, और वो जो एनर्जी होगी वो होगी इलेक्ट-, Electric potential energy.
तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें सिमिलरली अगर हम लोग यहाँ पर देखें और एक चीज़ हमें कंसिडर करना होगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर अगर हम लोग देखें, जैसे कि मैं बोल रहा था, ये जो Electric field होगी Electric dipole पे लगाएँगे टॉक और वो जो टॉक का जो डायरेक्शन होगा वो होगा क्लॉकवाइज डायरेक्शन। तो जो Electric field की वजह से जो Electric dipole पर जो टॉक लग रहा है उसको हम लोग शो कर सकते हैं टाउ सबस्क्रिप्ट में ई। ये Electric field की वजह से ये जो Electric dipole पर जो टॉक लगेगा उसको हम लोग शो कर सकते हैं टाउ सबस्क्रिप्ट में E, torque due to the electric field. तो अगर हम लोग देखें जो Electric field की वजह से जो टॉर्क लग रहा है वो हमने शो किया टाउ सबस्क्रिप्ट ई से। सिमिलरली जब हम लोग टॉर्क लगाएँगे एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, वो वाला जो टॉर्क होगा उसको हम लोग शो कर सकते हैं टाउ से, जो कि होगा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो जो Electric field, जो ये Electric dipole पर जो टॉर्क लगा रही है जो कि है टाउ ई, सिमिलरली हम लोग जो टॉर्क लगाएँगे ये Electric dipole पे जो कि होगा टाउ, दोनों का जो मैग्नीट्यूड होगा वो सेम होने वाला है। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो Electric field की वजह से जो टॉर्क लगेगा वो होगा टाउ ई, और हम लोग जो टॉर्क लगाएँगे वो होगा टाउ, और दोनों का जो मैग्नीट्यूड होगा वो सेम होगा जो कि होगा P E sine of theta. यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो टॉर्क का जो रिलेशन है, अगर इसको हम लोग केयरफुली देखें, जो टॉर्क लगेगा Electric dipole के ऊपर वो डिपेंड करेगा Electric dipole, Electric field और दोनों के बीच का जो एंगल है साइन ऑफ थीटा उसके ऊपर। और जब हम लोग ये Electric dipole को रोटेट करेंगे और जब ये Electric dipole रोटेट करेगा तो उस केस में जो थीटा एंगल होगा वो कांस्टेंट तो नहीं रहने वाला है। थीटा एंगल हर एक इंस्टेंट ऑफ रोटेशन के लिए वेरी करेगा। तो जब ये थीटा एंगल अगर वेरी करेगा हर एक इंस्टेंट ऑफ रोटेशन के लिए, तो जो टॉर्क होगा वो वेरिएबल होगा, है ना। जब ये थीटा एंगल अगर वेरी करेगा, यहाँ पर ये जो टॉर्क का जो रिलेशन है वो कम्प्लीटली स्पेसिफाई कर रहा है कि जो टॉर्क होगा वो ये थीटा एंगल के ऊपर भी डिपेंड करेगा। तो जब ये रोटेट कराएगा Electric dipole तो हर एक इंस्टेंट ऑफ रोटेशन के साथ जो थीटा एंगल होगा वो वेरिएबल होगा, ये थीटा एंगल कांस्टेंट नहीं होगा, तो उस केस में जो टॉर्क होगा वो भी वेरिएबल होगा। टॉर्क वेरिएबल होने की वजह से जो वर्क डन होगा वो भी वेरिएबल होगा। तो हमें पता है कोई भी फिजिकल क्वांटिटी अगर वेरिएबल होती है, अगर वेरी कर रही होती है, तो उसको हम लोग कंसिडर करते हैं इनफाइनाइटेसिमल मैग्नीट्यूड, और उसका जो इनफाइनाइटेसिमल मैग्नीट्यूड होता है उसको हम लोग कर देते हैं इंटीग्रेट दो पॉइंट के बीच में। तो यहाँ पर भी जो टॉर्क होगा वो वेरिएबल होगा, टॉर्क वेरिएबल होने की वजह से जो वर्क डन होगा वो भी वेरिएबल होगा। तो हम लोग वर्क डन का इनफाइनाइटेसिमल मैग्नीट्यूड कंसिडर करेंगे और वो जो इनफाइनाइटेसिमल मैग्नीट्यूड होगा उसको हम लोग बाद में कर देंगे इंटीग्रेट। तो जैसा हम लोग कॉन्सेप्ट आगे प्रोसीड करते जाएँगे तो जो कॉन्सेप्ट होगा हमें समझ में आते जाएगा। तो यहाँ पर हमारा फर्स्ट टास्क क्या है कि हमें फाइंड आउट करना होगा इनफाइनाइटेसिमल वर्क डन। तो इनफाइनाइटेसिमल वर्क डन हम लोग कैसा फाइंड आउट करें, तो infinitesimal work done find out करने के लिए हम लोग कंसीडर कर लेते हैं कोई भी रैंडम सिचुएशन। ये वाला केस हम लोग कंसीडर कर लेते हैं। ये वाले केस में जो Electric dipole है वो Electric field of lines के साथ जो एंगल बना रहा है वो है थीटा एंगल। अब ये जो Electric dipole होगा इसको हम लोग थीटा एंगल से डी थीटा एंगल डिस्प्लेस कर देंगे या फिर बोल सकते हैं रोटेट कर देंगे। तो जो डिस्प्लेसमेंट है या फिर ये जो रोटेशन है वो इतना छोटा है कि इसके साथ जो एसोसिएटेड जो टॉर्क होगा वो होगा कांस्टेंट। तो थीटा से डी थीटा हमने रोटेट किया ये Electric dipole को Electric field में, तो जो वर्क डन होगा वो भी इनफाइनाइटेसिमल स्मॉल होगा जो कि होगा डी डब्ल्यू। और ये जो डी डब्ल्यू वर्क डन होगा वो बराबर में होगा torque as a vector dotted with displacement as a vector. अगर स्केलर फॉर्म कंसिडर करें तो हमें मिल जाएगा टाउ इंटू डी थीटा। तो यहाँ पर हमने infinitesimal work done find out कर लिया जो कि है डी डब्ल्यू और जो कि है इतना।
अभी हम लोग कंसिडर करेंगे, एक केस कंसिडर करेंगे हम लोग, और ये केस कंसिडर करते हुए हम लोग रिलेशन ऑब्टेन करेंगे, और वो जो रिलेशन होगा वो इतना यूजफुल रिलेशन होगा कि आप वो रिलेशन का यूज़ करते हुए कोई भी रैंडम पोजीशन के लिए जो Electric potential energy dipole में स्टोर होगी उसको आप सिंपली फाइंड आउट कर सकते हो। तो यहाँ पर हम लोग कंसिडर कर लेते हैं केस। ये वाले केस में हम लोग मान लेते हैं जो Electric dipole है, जो Electric dipole है initially Electric field of lines में जो एंगल बना रहा है वो है थीटा वन एंगल। जो Electric dipole है वो Electric field of lines में जो इनिशियली जो एंगल बना रहा है वो है थीटा वन एंगल। और ये जो Electric dipole है इसको हमने रोटेट किया एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के अगेंस्ट में, और फाइनल जो पोजीशन है ये Electric dipole की वो है theta two position. Initial position theta one position और जो फाइनल पोजीशन है वो है थीटा टू पोजीशन। तो पूरे प्रोसेस में वर्क डन कितना होगा? ऑब्वियसली जो वर्क डन है वो है वेरिएबल। तो वेरिएबल वर्क डन है तो क्या हुआ, हमने already infinitesimal work done find out करके रखा है जो कि इतना। तो इनफाइनाइटेसिमल वर्क डन को अगर हम लोग इंटीग्रेट कर देंगे थीटा वन से थीटा टू तक तो हमें टोटल वर्क डन मिल जाएगा, और ऑब्वियसली हम लोग वही करेंगे। तो जो टोटल वर्क डन होगा वो बराबर में होगा इंटीग्रेशन ऑफ डी डब्ल्यू। यहाँ पर इंटीग्रेशन की साइन एज इट इज, ये जो डी डब्ल्यू का जो मैग्नीट्यूड है इनफाइनाइटेसिमल वर्क डन का उसको हम लोग यहाँ पर पुट कर देंगे जो कि होगा tau into D theta. Integration की लिमिट हम लोग पुट करेंगे, थीटा वन इनिशियल लिमिट होगी, थीटा टू फाइनल लिमिट होगी, और ये जो टाउ इंटू डी थीटा होगा वो एज इट इज होगा। जो टॉर्क का जो मैग्नीट्यूड है जैसे कि हमने डिस्कस किया था जो कि P E into sine of theta, उसको हम लोग यहाँ पर पुट कर देंगे P E into sine of theta, जैसे कि हमने थोड़े टाइम पहले डिस्कस किया था। जो टॉर्क का जो मैग्नीट्यूड होने वाला है वो होगा P E into sine of theta. तो जो टॉर्क का जो मैग्नीट्यूड है उसको हमने यहाँ पर पुट किया जो कि है P E into sine of theta into D theta. अब ये जो पी ई है इसको हम लोग इंटीग्रेशन के बाहर ले लेंगे, W is equal to P E integration theta one और theta two sine of theta into D theta. तो जो साइन ऑफ थीटा होगा इसको हम लोग इंटीग्रेट कर देंगे तो हमें मिल जाएगा माइनस कोसाइन ऑफ थीटा, और जो लिमिट होगी वह होगी as it is theta one से थीटा टू। अल्टीमेटली जो नेगेटिव साइन होगी उसको हम लोग पी ई के साथ कंसिडर करेंगे तो हमें मिल जाएगा cosine of theta, theta one और थीटा टू। यहाँ पर हम लोग ये जो थीटा वन और जो थीटा टू है उसको हम लोग पुट कर देंगे तो हमें मिल जाएगा W is equal to minus P E cosine of theta two minus cosine of theta one. ये जो नेगेटिव साइन होगी उसको हम लोग cosine of theta two minus cosine of theta one से अगर हम लोग मल्टीप्लाई करें तो अल्टीमेटली जो साइन होगी वो चेंज हो जाएँगी और जो कोसाइन ऑफ थीटा टू होगा वो नेगेटिव हो जाएगा और जो थीटा वन होगा वो पॉजिटिव हो जाएगा। तो हमें जो रिलेशन मिलेगा कुछ इस तरीके का रिलेशन मिलेगा, W is equal to P E cosine of theta one minus cosine of theta two. तो ये वाला जो रिलेशन है ये इतना इंपॉर्टेंट रिलेशन है, इतना यूजफुल रिलेशन है, आप ये रिलेशन का यूज़ करते हुए किसी भी पोजीशन के लिए Electric potential energy find out कर सकते हो। यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये क्वेश्चन आपके माइंड में अराइज कर रहा होगा, ये तो वर्क डन के लिए रिलेशन है, तो वर्क डन से हम लोग कैसा पोटेंशियल एनर्जी फाइंड आउट कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको ये पता होना चाहिए कि जो वर्क डन और जो पोटेंशियल एनर्जी का जो रिलेशन होता है वो कुछ इस तरीके का होता है कि जो वर्क डन और जो पोटेंशियल एनर्जी होती है दोनों एक दूसरे के ऊपर डिपेंड, मतलब जो वर्क डन होता है पोटेंशियल एनर्जी के बराबर में होता है। अगर वर्क डन कम होता है तो उसके इसमें पोटेंशियल एनर्जी कम है, वर्क डन अगर ज़्यादा है तो पोटेंशियल एनर्जी ज़्यादा होगी। तो जो वर्क डन होता है वो हमें इंडिकेट करता है, हमें डिस्क्राइब कर देता है पोटेंशियल एनर्जी कितनी होने वाली है। तो जो वर्क डन का जो रिलेशन होगा वो हमें इंडिकेट कर देगा कि पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी।
तो यहाँ पर हम लोग ये इक्वेशन को थोड़ा अच्छे से समझ जाते हैं, फिर उसके बाद हम लोग ये जो इक्वेशन का जो, ये जो इक्वेशन है इसको हम लोग यूज़ करते हुए एक रैंडम पोजीशन के लिए फाइंड आउट करेंगे Electric Potential Energy। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, ये जो P है वो है Electric Dipole Moment और ये जो E है वो है Electric Field। जो कोसाइन ऑफ थीटा वन है वो है इनिशियल एंगल और जो कोसाइन ऑफ थीटा टू है वो है फाइनल एंगल। ये जो कोसाइन ऑफ थीटा वन है वही इनिशियल एंगल, इनिशियल एंगल वो एंगल होता है जिसमें जो Electric Dipole होता है वो Electric Field of lines के साथ 90 डिग्री का एंगल बनाता है और उस केस में जो Electric Potential Energy का जो मैग्नीट्यूड होता है वो होता है जीरो। और जो कोसाइन ऑफ थीटा टू होता है वो कोई भी रैंडम एंगल हो सकता है, कोई भी रैंडम एंगल हो सकता है जो कि Electric Dipole Electric Field of lines में कवर करेगा। तो यहाँ पर हम लोग एक एग्जाम्पल कंसिडर कर लेते हैं। यहाँ पर हम लोग मान लेते हैं ये जो Electric Field है और ये जो Electric Field में जो Electric Dipole है वो इनिशियली ये वाला एंगल बनाता है 90 डिग्री का और फिर उसके बाद जो फाइनल एंगल होता है वो होता है थीटा एंगल। मतलब ये वाला जो पोजीशन है ये थीटा वाले पोजीशन के लिए हमें फाइंड आउट करना है Electric Potential Energy। और ये जो इनिशियल एंगल होगा थीटा वन एंगल, ये जो एंगल होगा, ये जो थीटा वन जो एंगल होगा वो हमेशा फिक्स होगा जो कि होगा 90 डिग्री का। मतलब जो Electric Dipole की जो इनिशियल पोजीशन होगी वो हमेशा फिक्स होगी और जो फाइनल पोजीशन होगी वो कोई भी रैंडम पोजीशन होगी, जैसे कि थीटा हो गया या फिर कोई भी जो रैंडम जो एंगल कवर करेगा Electric Dipole Electric Field of lines के साथ वो होगी रैंडम पोजीशन। तो और जो इनिशियल पोजीशन होगी ये 90 डिग्री वाली वो फिक्स्ड होगी। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो थीटा एंगल है उसके लिए हमें फाइंड आउट करना होगा Electric Potential Energy। तो ये थीटा एंगल के लिए हम लोग कैसा फाइंड आउट करेंगे Electric Potential Energy? तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, हम लोग ये सेम वाला ये सेम रिलेशन हम लोग यूज़ करेंगे W is equal to P E cosine of theta one minus cosine of theta two. तो यहाँ पर हमें ये वाले एंगल के लिए Electric Potential Energy find out करना है। Electric Potential Energy for ये वाले एंगल के लिए बराबर में होगी P E cosine of theta one, जो थीटा वन होगा ऑब्वियसली वो 90 डिग्री का होगा, जैसे कि मैंने थोड़े टाइम पहले बोला, minus cosine of theta two. तो जो कोसाइन ऑफ 90 डिग्री होगा वो हो जाएगा पाई बाय टू और जो कोसाइन ऑफ थीटा होगा वो एज इट इज़ होगा। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो cosine of pi by two हो जाएगा वो हो जाएगा जीरो और जो कोसाइन ऑफ थीटा होगा वो एज इट इज़ रहेगा। आगे अगर हम लोग सॉल्व आउट करेंगे तो हमें जो रिलेशन मिलेगा वो कुछ इस तरीके का, Electric Potential Energy for this theta angle ये बराबर में होगी minus P E cosine of theta. अगर, अगर आगे इसको हम लोग सॉल्व आउट करें, आगे अगर हम लोग इसको सॉल्व करें तो हमें मिल जाएँगी Electric Potential Energy for this theta angle, for this, for this random angle, वो बराबर में होगी Electric Dipole Moment as a vector, Electric Field as a vector, दोनों के डॉट प्रोडक्ट के। मतलब ये थीटा एंगल के लिए जो Electric Potential Energy होगी वो बराबर में होगी Electric Dipole Moment as a vector, negative Electric Dipole Moment as a vector dotted with Electric Field as a vector, दोनों के डॉट प्रोडक्ट के ऊपर डिपेंड करेंगे थीटा एंगल के लिए Electric Potential Energy। या फिर अगर हम लोग ये दोनों का डॉट प्रोडक्ट अगर फाइंड आउट कर ले तो अल्टीमेटली जो थीटा एंगल होगा उसके लिए हमें मिल जाएँगी Electric Potential Energy। यहाँ पर एक क्वेश्चन क्रिएट हो रहा होगा कि ये जो ये वाली जो पोजीशन है, ये पोजीशन के लिए हम लोग ये वाली जो 90 डिग्री की जो पोजीशन है, जब ये Electric Dipole Electric Field of lines के साथ 90 डिग्री का एंगल बनाएगा तो इस केस में Electric Potential Energy हम लोग जीरो क्यों मानते हुए चल रहे हैं। और यहाँ पर हम लोग ये ये जो क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जो Electric potential energy है, यहाँ पर हम लोग ये वाले पोजीशन के लिए 90 डिग्री वाले पोजीशन के लिए हम लोग जीरो मानते हुए क्यों चल रहे हैं? तो इसको आंसर करना बहुत सिंपल है। यहाँ पर अगर हम लोग देखें, इसका रीज़न अगर हम लोग देखें, मान लेते एक सिंपल सा एग्जाम्पल। यहाँ पर हम लोग कंसीडर कर लेते हैं सोर्स चार्ज। ये सोर्स चार्ज की वजह से बन रही है Electric field of lines, और यहाँ पर हम लोग कंसीडर कर लेते हैं इन्फिनिटी। यहाँ पर हम लोग कंसीडर कर लेते हैं इन्फिनिटी, और ये जो सोर्स चार्ज है वो है पॉजिटिव चार्ज, और यहाँ पर हमने कंसीडर किया इन्फिनिटी। इन्फिनिटी में हमने Electric dipole को रखा। तो जब हम लोग ये Electric dipole को वर्टिकली ये इलेक्ट्रिक सिस्टम में लेके आएंगे तो ओवरऑल जो वर्क डन होगा वो होगा जीरो। वर्क डन जीरो होने की वजह से जो Electric potential energy होगी वो होगी जीरो, सिर्फ ये वर्टिकल पोजीशन के लिए। अगर Electric dipole को अगर हम लोग हॉरिजॉन्टली इन्फिनिटी से ये इलेक्ट्रिक सिस्टम में लेके आते हैं तो पूरे प्रोसेस में जो वर्क डन होगा वो होगा नॉन जीरो, और जो Electric potential energy होगी वो भी होगी नॉन जीरो। तो ये वाले केस में जब वर्टिकली हम लोग ये Electric dipole को ये इलेक्ट्रिक सिस्टम में लेके आएंगे तो पूरे प्रोसेस में वर्क डन कैसा जीरो होगा उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो बेसिकली होगा क्या, ये जो पॉजिटिव चार्ज होगा वो इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन फोर्स ऑफर करेगा। तो जब हम लोग पॉजिटिव चार्ज को ये इलेक्ट्रिक सिस्टम में लेके आएंगे तो हमें करना होगा वर्क डन, जो कि इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन फोर्स के अगेंस्ट में होगा, जो कि पॉजिटिव चार्ज ऑफर करेगा। एट द सेम टाइम ये जो पॉजिटिव चार्ज होगा ये नेगेटिव चार्ज को इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन फोर्स ऑफर करेगा। इसका सिंपल मतलब ये कि जितना वर्क डन हम लोग ये Electric dipole पर करेंगे या फिर जितना वर्क डन हम लोग ये पॉजिटिव चार्ज पर करेंगे उतना same amount of work done ये जो इलेक्ट्रोस्टैटिक सिस्टम होगा वो नेगेटिव चार्ज पर कर देगा, जिसके वजह से जो टोटल वर्क डन होगा वो हो जाएगा जीरो, और टोटल वर्क डन जीरो होने की वजह से जो Electric potential energy होगी वो होगी जीरो। तो इसलिए ये वाले पोजीशन के लिए जो Electric potential energy होती है वो होती है जीरो, क्योंकि जब हम लोग इन्फिनिटी से वर्टिकली Electric dipole को लेकर आए तो जितना वर्क डन हम लोग ये Electric dipole पर करेंगे इन्फिनिटी से इलेक्ट्रिक सिस्टम पर लाने के लिए ये Electric dipole को, उतना ही अमाउंट ऑफ वर्क डन ये जो इलेक्ट्रिक सिस्टम होगा ये Electric dipole पर कर देगा, जिसके वजह से हमारे द्वारा जो किया गया जो वर्क डन होगा वो होगा जीरो, या फिर बोल सकते हैं जो टोटल वर्क डन होगा वो होगा zero. Total work done zero होने की वजह से जो Electric potential energy होगी वो होगी जीरो। सिमिलरली अगर हम लोग हॉरिजॉन्टली लेके Electric dipole को इलेक्ट्रिक सिस्टम में, तो इस केस में पोटेंशियल एनर्जी जो होगी वो होगी नॉन जीरो, क्योंकि जो वर्क डन होगा वो होगा नॉन जीरो। अब यहाँ पर हम लोग जीरो पोटेंशियल एनर्जी क्यों कंसीडर कर रहे हैं? यहाँ पर अगर हम लोग जब एनर्जी को फाइंड आउट करते हैं, Electric potential energy को अगर हम लोग फाइंड आउट करते हैं, तो हमें कंसीडर करना होता है वो पोजीशन या फिर वो पॉइंट जहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी जीरो। तो इसलिए हम लोग यहाँ पर जीरो पोटेंशियल एनर्जी कंसीडर कर रहे हैं। जीरो पोटेंशियल एनर्जी से मैक्सिमम, जीरो पोटेंशियल एनर्जी से जो मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी तक के जो इंक्रीमेंट हुआ होता है पोटेंशियल एनर्जी में, वो हमें बता देता है कि पूरे प्रोसेस में पोटेंशियल एनर्जी कितनी है। तो इसलिए हमें जीरो पोटेंशियल एनर्जी कंसीडर करना होता है। तो कुछ इस तरीके से हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं Electric potential energy Electric dipole की, अगर वो Electric dipole electric field of lines में लाई कर रहा हो तो। और अलग-अलग पोजीशन के लिए जो Electric potential energy होती है Electric dipole की वो अलग-अलग होती है।